हेलो वेलकम तो विजयापारती किचिन फ्रेंट्स अज मेरी किचिन में बन रहा है ब्रेन इंग्रीन काड़म एंड ब्लैक पेपर जो आप खाएंगे तो बहुत ही अपनी उंगलिया चाटते रह जाएंगे अगर आपने मेरी चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्ली वन टी स्पून या वन टेबल स्पून जरुरत होता है और विदिन फाइव मिनिट्स आपका ये रेसिपी रेडी हो जाता है और खाने में तो बहुत ही यमी टेस्टी होती है और जम बना रहे हैं ग्रीन काड़म में में ग्रीन इलाइची में मटन ये सौरी ब्रेन गोट ब बॉइल करेंगे अब इसमें बॉइल आ गया है अभी इसको हम निकालते हैं गया से अब एक पैन रखेंगे हम इसमें मैंने वन टेबल स्पून ऑईल डाला है इलाइची वाले ब्रेन में ज्यादा नहीं होता है बहुत ही कम ऑईल की जरुरत होती है और इसमें मैं अभी एक फोर ग्रीन इलाइची लिये हैं मैंने कार्डमम्स फोर कार्डमम्स वो डाला मैंने अब इलाइची इस प्लटर हो रही है हम बॉयलिंग वाटर में से निकाल के ब्रेन पानी बिल्कुल नहीं होना जाएं कर्णके और इसको ओइल में करेंगे करके अब एक इसको मेरियम फ्लेम पर हम रख तेंगे जैसे थोड़ा ब्राउन हो जाएं यूचे से इसको दोनों साइट से हम थोड़ा ब्राउनिश करेंगे मेडियम टू हाई फ्लेम पर इसको हम फ्राइ करेंगे बहुत ही इसकी इतनी डिलिश्यस विश्बू आ रही है ना बहुत सुंदर अरोमा है इसका इसको हम बहुत जल्दी हमें टर्म नहीं करना है बुल फ्लेम पर इसको रखना है हमें अब देखते हैं कि पिसे साइब इसका कैसा और यह देखेँ थोड़ा इसको नीचे लगेगा पैन में तभी वह ब्रावन होगा थोड़ा पिंकिश ब्राउन करना है कदर हमें फोड़ा तला लगेगा तो ही वो ब्राउन होगा और फ्राई भी अच्छी तरह से हो जाएगा यह देखिए अभी नीचे से तला लगा है इसका साइड हम चेंज करेंगे यह हलका हलका फ्राई हो रहा है दो ब्रेंज लिए है मैंने इसको मैश नहीं करना है फुल ही रहने देना है आप साइड में देख सकते हो पैन इसमें लग रहा है पैन में यह इसका खोड़ा कच्छा पर निकल जाएगा ऐसे और कलर आजाएगा इसमें अच्छी तरह से अब इसमें हम पानी डालेंगे जितनी कंसिस्टेंसी हमें चाहिए और यह जो बड़े बड़े पीसेज हैं इसको हम ऐसे छोटा बना डालेंगे बहुत बाकी के तो सब अल्रेडी खुदी हो गए हैं इसमें थोड़ा पानी और डालेंगे हम स्वादनु सार नमक इसमें हम अल्दी डालेंगे अब थोड़ी 1-4 ती स्पून इस JAMES भी कम थोड़ी थी रेड चिली पाउडर अकॉर्डिंग टेस्ट दनिया पाउडर बिल्कुल थोड़ा सा हाफ पीस्पून बस इसमें और कुछ भी नहीं आएगा इसका हल्दी कालर और इसमें जो टेस्ट आएगी इलाइची के कारण वो बहुत ही यमी होती है इसको हम फाइव मिनिट्स तक कवर करके लो फ्लेम पे रखेंगे जैसे सब मसालों का फ्लेवर उसके अंदर जाना चाहिए यह देखिए अब यह कुख होके रेडी हो गया है गैस आफ किया अब इसको हम सर्व करेंगे इसके ऊपर हमें ब्लैक पेपर पॉडर डालना होता है क्योंकि इसका इसमें फ्लेवर ब्लैक पेपर पॉडर और इलाइची का ही आता है यह देखिए रेडी हो गया हमारा ब्रेन इन ग्रीन काडमम रेखिए ऐवा गया है ब्लैकर क्योंकि भ्राइच